नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं current affairs मिसलेनियस, यानी कि पिछले हफ्ते के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं मिसलेनियस के, उन सबको आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, जो कि होगा 30 मार्च 2022 से लेकर 5 अप्रैल 2022 तक के। कंसिस्टेंट वे में फॉलो करते रहिएगा, हर एक लेक्चर में, हर एक वीडियो में बोलता हूं और बार-बार बोलता हूं ताकि आप चीज़ों को समझें। एग्जाम को क्रैक करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन कंसिस्टेंसी मेंटेन करना बहुत बड़ी बात है और कंसिस्टेंसी मेंटेन करके ही इस एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है। तो बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करते चलें, साथ में नोट्स बनाते चलें, हर एक वीडियो को कंसिस्टेंट वे में फॉलो करते चलें। बहुत ही बेनिफिट मिलेगा इन सारे लेक्चर से आपको आगामी एग्जाम्स में। आगामी जितने भी एग्जाम्स होने वाले हैं, हर एग्जाम के लिए जितने भी वीडियो लेक्चर्स आ रहे हैं वो सारे बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो फॉलो करते रहिएगा और अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो बेहतरीन तरीके से प्रिपरेशन करने के लिए अगर ये चैनल आपको किसी भी तरह से मदद करता है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और टीम को मोटिवेट करने के लिए, हमें मोटिवेट करने के लिए वीडियोस को लाइक ज़रूर करें। और एक बेहतरीन टीम के साथ, बेहतरीन कंटेंट के साथ, बेहतरीन कोर्सेज के साथ अगर आप अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत बनाना चाहते हैं या फिर सही दिशा में प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हमारे एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कर लें। गूगल प्ले स्टोर पर डायरेक्ट Competition Community सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी आप Competition Community के एप्लीकेशन को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब सीधे कंटेंट की तरफ बढ़ते हैं। तो आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो है शेंगेन क्षेत्र से रिलेटेड। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कभी-कभी कोई ऐसा समझौता होता है जहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, फिल इन द ब्लैंक्स, यह समझौता किस क्षेत्र से संबंधित है या किससे संबंधित है, या फिर समझौते से रिलेटेड कोई और अलग-अलग डायमेंशंस पॉइंट्स पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इसीलिए कुछ-कुछ जो बहुत इंपॉर्टेंट समझौते होते हैं वहां से आपको प्रिपरेशन करना चाहिए और अच्छे से याद रखना चाहिए। तो उसी में है एक शेंगेन समझौता, यानी कि शेंगेन एरिया समझौता। तो यह समझौता किस क्षेत्र से संबंधित है, किस लिए इंपॉर्टेंट है, इसके कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि यह एक 26 यूरोपियन कंट्रीज के बीच का समझौता है। जैसे मान लो कि आप भारत से चाइना जा रहे हो या भारत से रसिया या फिर भारत से आप अमेरिका जा रहे हो, तो उस कंट्री में जाने के लिए आपको वीजा देना होता है। लेकिन इस शेंगेन समझौते के तहत, यानी कि जो 26 कंट्री इस समझौते में शामिल है, वो कंट्रीज के आपस में लोग एक कंट्री से अगर दूसरे कंट्री में जाते हैं तो उन्हें किसी भी तरह से वीज़ा नहीं देना होता है। बस उन्हें ज़रूरत होता है यूनिफाइड वीज़ा पॉलिसी के, यानी कि एकीकृत वीज़ा नीति के तहत इस 26 यूरोपियन कंट्रीज में इस देश के लोग कभी भी आ जा सकते हैं। जैसे आप छत्तीसगढ़ से एमपी जाते हो, एमपी से महाराष्ट्र जाते हो, तो आपको किसी तरह से कोई वीज़ा नहीं देना होता ना। तो इसी तरह से अगर एक कंट्री से इन 26 कंट्रीज के बीच में एक कंट्री से दूसरे कंट्री में जाते हैं तो आपको वीज़ा देने की आवश्यकता नहीं है। और इसे हाल ही में कोविड नाइन्टीन के बाद इन सारी स्थितियों पर अब आपसी सीमाओं के सभी पासपोर्ट्स और सीमा नियंत्रण को जो है वो समाप्त कर दिया गया।
यानी कि अगर आप जैसे कोविड नाइन्टीन था तो बहुत सारी पाबंदियां थी, उस सारी पाबंदियों को हटा दिया। अगर आप एक कंट्री से दूसरे कंट्री में इन 26 कंट्रीज के बीच जाते हैं तो किसी भी तरह से कोई भी वीज़ा देने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, लेकिन अगर आप यहाँ से वहाँ जा रहे हो, जैसे भारत से इन 26 यूरोपियन कंट्रीज में से किसी में भी जा रहे हो, तो आपको एक बार वीज़ा ज़रूर देना होता है। उसके बाद आप इन कंट्रीज़ में आराम से घूम सकते हो। इसका मेन मकसद क्या है पता है? टूरिज्म को बढ़ावा देना है, ताकि यूरोपियन कंट्रीज़ में जब भी कोई एक टूरिस्ट जाए तो वहाँ पे बार-बार उसको वीज़ा लेने की आवश्यकता ना हो और एक कंट्री से दूसरे कंट्री, दूसरे कंट्री से तीसरे कंट्री, इन 26 कंट्रीज़ के बीच में घूम सके। अच्छा, इस पॉलिसी के तहत ये भी कहता है, यानी कि समझौते के तहत ये भी कहा जाता है कि अगर कोई अपराधी एक कंट्री में जो है कुछ भी अपराध करके भाग रहा है, अगर पुलिस उसका पीछा कर रही है या इन्वेस्टिगेशन कर रही है, तो पुलिस उस कंट्री में भी जा सकती है, उसका पीछा करते करते आराम से जा सकती है और वहां पर भी जो है वहां के रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके हिसाब से कार्रवाई कर सकती है। जैसे भारत में एक राज्य से दूसरे राज्य में जो भी एक्टिविटीज़ होता है ना, तो अगर एक राज्य में अपराध हुआ तो दूसरे राज्य में भी पुलिस पहुंच सकती है इस राज्य के, तो उसी तरह से यहाँ सारी चीज़ें कार्य करता है। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि शेंगेन समझौता क्या है तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अब यहाँ पे एक पॉइंट बनता है कि यह समझौता कब लागू हुआ, तो यह समझौता लागू हुआ 1985 में। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि यह जो समझौता है वो इफेक्टिव कब हुआ, तो यह समझौता जो है इफेक्टिव हुआ 1995 में इन 26 कंट्रीज के बीच में। और कुछ कंट्रीज और हैं जैसे रोमानिया हो गया, तो एक बुल्गारिया हो गया, तो इन कंट्रीज भी आने वाले समय में जो है इसमें शामिल हो सकते हैं। ये यूरोपियन कंट्रीज के जो 26 कंट्रीज हैं वो हैं शेंगेन क्षेत्र। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इन कंट्रीज के बारे में भी देख सकते हो, France, Italy, Austria, Poland, Sweden, Norway, Norway आने वाला है, नॉर्वे भी आना है, फिनलैंड हो गया। तो इस सारे कंट्रीज जो हैं इसका हिस्सा है। तो अगर यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसके लिए याद रखिएगा, ये जो 26 कंट्रीज हैं इनका जो टोटल पॉपुलेशन है वो लगभग 400 मिलियन, 400 मिलियन के आसपास है, यानी कि 40 करोड़ के आसपास। ये 40 करोड़ लोग जो हैं वो शेंगेन समझौता के अंतर्गत में आते हैं। और इसके अलावा एक और ट्रीटी के बारे में याद रखिएगा, इन्हीं यूरोपियन कंट्री का ट्रीटी है जिसे हम मार्ट, मार्टिस ट्रीटी के नाम से जानते हैं, मार्टिस ट्रीटी के नाम से इसे जानते हैं। और ये जो है यूरोपियन कंट्रीज के एकीकरण यानी कि एकता से संबंधित है, कोल्ड वॉर के बाद में इसे शुरू किया गया था। ठीक, चलिए अगला जो टॉपिक है ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाल ही में गिलबर्ट एफ होंगबो को इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का नया महानिदेशक अपॉइंट किया गया है। वनडे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यहां से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का किसे महानिदेशक नियुक्त किया गया, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो याद रखिएगा गिलबर्ट एफ होंगबो को। अब इनके बारे में अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानना होगा तो याद रखिएगा कि यह टोगो के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं। टोगो कंट्रीज के बारे में आपने शायद ही सुना होगा, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि यह पश्चिमी अफ्रीका का एक देश है, ठीक, टोगो। और इसका जो राजधानी है वो लोम है, रोम नहीं, लोम, याद रखिएगा। और यहाँ की अगर हम पॉपुलेशन की बात करें तो लगभग छियासी लाख जो है इस देश की जनसंख्या है। और इस टोगो के पूर्व प्रधानमंत्री कौन थे? गिलबर्ट एफ होंगबो, जिन्हें कि हाल ही में इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का जो है वो महानिदेशक नियुक्त किया गया है और वह इस पद पर चुने जाने वाले पहले अफ्रीकी नागरिक हैं। इस बात को भी ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और 2017 से पहले ये कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष, जिसे हम कहते हैं IFAD, यह जो है यूनाइटेड नेशन की एक विशिष्ट संस्था है, यानी कि international fund for agriculture development. अगर यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो याद रखिएगा international fund for agriculture development जो है यूनाइटेड नेशन की एक विशिष्ट संस्था है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर स्थित है रोम, इटली में। अगर यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है हेडक्वार्टर से संबंधित तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और इस IFAD का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य निदेश उद्देश्य जो है वो गरीबी निवारण है, यानी कि हर किसी तक जो है कम से कम खाद्य सामग्री बेहतरीन तरीके से पहुंचे। इस पर अलग-अलग किसी तरह से अगर कंट्रीज को, डेवलपिंग कंट्री को फंड की आवश्यकता है तो वो भी इसके द्वारा जो है वो मुहैया कराया जाता है। अब अब बात आता है कि आखिर ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन क्या है, तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी आप याद रखिएगा, यह संयुक्त राष्ट्र की सबसे पुरानी एजेंसी है जिसकी स्थापना 1919 में हुआ था। अब बोलोगे कि संयुक्त राष्ट्र की स्थापना तो 1945 में हुआ था, लेकिन ये फिर कब से आ गया? तो संयुक्त राष्ट्र पहले भी कार्य कर रहा था किसी और नाम से, किसी और तरीके से, तो उसी का एक हिस्सा हुआ करता था इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। अगर पूछा जाए कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। कहाँ ये आता है? तो ये आता है स्विट्जरलैंड में। अब ILO यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कार्य क्या करता है? तो जैसे नाम से क्लियर है, लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जो भी मजदूर संगठन है उनके सामाजिक और आर्थिक हितों की रक्षा करता है, उनके खिलाफ शोषण ना हो तो इन सारी चीजों पर नजर बनाए रखने का काम जो है वो ILO करता है। अगर कोई कंपनी कोई रूल बनाती है अपने मजदूरों को लेकर, अपने एम्प्लॉयज को लेकर, अपने लोगों को लेकर, और अगर वो कंपनी उसका उल्लंघन करता है तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है उनके हितों की रक्षा करने का कार्य करता है। तो याद रखिएगा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी। ठीक, चलिए अगला जो है स्टॉकहोम जल पुरस्कार 2022, इसे ना आ, जल के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, तो इस बात को भी आप याद रखिएगा, नोबेल पुरस्कार, इसे जल का नोबेल पुरस्कार आप कह सकते हो। तो 2022 के लिए किसे मिला है? तो 2022 के लिए यह जो पुरस्कार है वो मिला है प्रोफेसर विल्फ्रेड बूटसट को। याद रखिएगा, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्टॉकहोम जल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है, तो बेलफ्रेड बूस्टर्स को जो है जल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। किस उपलब्धि के लिए? तो इन्होंने पर्यावरणीय वाष्पीकरण के मूल्यांकन में एक महत्वपूर्ण ही कार्य किया है और इस क्षेत्र में इन्हें सम्मानित किया गया है। और वाष्पीकरण के क्षेत्र में ताकि भविष्य में बारिश कैसे किया जा कराया जा सकता है या फिर उसमें अलग-अलग रिसर्च करके कैसे मीठे पानी क्षेत्र को बचाया जा सकता है, कैसे इन्हें बढ़ाया जा सकता है, इन सारी क्षेत्रों में रिसर्च करने के लिए इन्हें जो है इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और इस पुरस्कार को व्यापक रूप से जल का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया। अब यह पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? तो स्टॉकहोम जल पुरस्कार जो है वो स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट द्वारा प्रत्येक वर्ष प्रदान किया जाता है। स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट कार्य क्या करता है? स्टॉकहोम वाटर इंस्टीट्यूट जो है वो मीठे पानी के क्षेत्र को बचाने के लिए उसे कैसे जीवित रखा जा सकता है या फिर जो सूख गए उसे कैसे पुनर्जीवित किया जा सकता है या फिर बहुत सारे रिसर्च वाटर को बचाने पे किस तरह से हो सकते हैं, उसका काम जो है इस इंस्टीट्यूट के द्वारा किया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका फॉर्मेशन कब हुआ, तो इसका फॉर्मेशन डेट भी आप याद रखिएगा। इसका फॉर्मेशन हुआ 1991 में। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और आपको याद रखना होगा कि इस इंस्टीट्यूट का यानी कि स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो स्टॉकहोम में ही है। और स्टॉकहोम कहाँ है, तो ये आपका स्वीडन में स्थित है। तो इस तरह से कुछ पॉइंट्स को आपको यहाँ पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। ठीक, अब इनको जो यह पुरस्कार सम्मानित किया गया, यह पुरस्कार कब सम्मानित किया जा-, किया जाएगा? जब विश्व जल सप्ताह मनाया जाएगा तब। अब विश्व जल सप्ताह दिवस कब मनाया जाता है? तो ये अगस्त के आखिरी हफ्ते में या फिर सितंबर के शुरुआती हफ्ते में मनाया जाता है। और 2022 का जो जल सप्ताह है वो 23 अगस्त से शुरू होगा और 1 सितंबर तक जो है ये मनाया जाएगा और इसी बीच जो है इन्हें सम्मानित किया जाएगा। अगर आपसे पूछा जाता है कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व जल दिवस अभी-अभी हमने पढ़ा है, ये प्रत्येक वर्ष जो है 22 मार्च को मनाया जाता है। कुछ दिन पहले ही हमने इस लेक्चर में एक लेक्चर में डिस्कस किया था कि विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है।
इसके बाद जो अगला टॉपिक है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है आपका, 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है, यानी कि इसी दिन राजस्थान की स्थापना हुई थी। राजस्थान में लगभग उस समय टोटल 22 देसी रियासतें हुआ करता था। अंग्रेजों के ज़माने में जब हमारा शुरू शुरू में भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय 22 देसी रियासत हुआ करते थे और उस 22 देसी रियासतों को मर्ज करना भारत में बहुत ही मुश्किल काम था, लेकिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने यह कर दिखाया था और 22 देसी रियासतों को मर्ज करके फाइनली एक राजस्थान बनाया गया था। राजस्थान का मतलब पता है आपको? इसको जब आप तोड़ोगे ना तो राजाओं का स्थान मतलब राजस्थान कहा जाता है। ठीक, तो हर साल जो है राजस्थान में 30 मार्च को राज्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। और राजस्थान के बारे में आपको पता है कि ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या की दृष्टि से अगर हम कहें तो यह भारत का सातवां, सातवां जो है वो राज्य है। क्या? जनसंख्या की दृष्टि से। ठीक, राजस्थान का गठन कब हुआ अगर आपसे पूछा जाए तो ये मार्च उन्नीस सौ उनचास में इसका गठन हुआ था। ठीक, अगर इसका क्षेत्रफल देखोगे तो तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस स्क्वायर किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और देश का सातवां सबसे बड़ा राज्य है। किसके हिसाब से? जनसंख्या के हिसाब से। अगर राजस्थान का आप सीमा देखोगे कौन-कौन से राज्य से लगता है या फिर इंटरनेशनल बॉर्डर इसका किस प्रकार से है, तो अगर आप इसके नॉर्थ साइड में चले जाओ तो सबसे पहले अगर हम नॉर्थ और इसके ईस्ट की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट में इसका आ जाता है, आप ऊपर की तरफ पंजाब है, फिर नॉर्थ ईस्ट में आप हरियाणा को देखोगे, फिर उत्तर प्रदेश आ जाता है। साउथ की तरफ अगर हम आ जाएं तो यहाँ पर मध्य प्रदेश आता है और इधर आप साउथ वेस्ट की तरफ गुजरात आ जाता है और इधर पूरी तरह से अगर वेस्ट राजस्थान की हम बात करें तो थार मरुस्थल यहाँ का बहुत मशहूर है। भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल थार मरुस्थल जो इसके वेस्ट में आता है और इसकी सीमा जो है यहीं पाकिस्तान से भी लगता है। ठीक, अगर राजस्थान में कुछ प्रमुख नदियों की अगर हम बात करें तो चंबल एक प्रमुख नदी है, इसके अलावा लूनी, बांडी ये भी प्रमुख नदी हैं। अगर इसके भौगोलिक में कुछ और इंपॉर्टेंट देखें तो अरावली पर्वत श्रृंखला का जो बहुत बड़ा विस्तार है वो आपके राजस्थान में ही है। तो इस तरह से राजस्थान के बारे में कुछ कुछ बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट आपको याद रखना होगा। सात चरणों में पूरा हुआ था राजस्थान का विलय और यह सात चरण जो है वो शुरू कब हुआ था? 18 मार्च 1948 को यह शुरू हुआ था और नवंबर 1956 तक इसके विलय का कार्य चला था, जो कि सात चरणों में हुआ था। और इस सात चरणों के दौरान 22 देसी रियासतों को जो है मर्ज किया गया था, यानी कि भारत में शामिल किया गया था। और एकीकरण में लगभग आठ साल सात महीने चौदह दिन का वक्त लगा था। तो राजस्थान बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेट है, इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा, यहां से भी आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला जो टॉपिक है वो है ऑस्कर पुरस्कार 2022 से संबंधित, बहुत इंपॉर्टेंट है। हर साल किसी न किसी एग्जाम में कहीं ना कहीं ये क्वेश्चंस देखने को मिल ही जाते हैं। तो इसे आप ऑस्कर पुरस्कार 2022 भी कह सकते हैं या चौरानवे यानी कि नाइन्टी फोर्थ अकादमी पुरस्कार भी आप इसे कह सकते हैं, क्योंकि नोबेल पुरस्कार को अकादमी पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। और यह जो है समारोह Academy of Motion Picture Arts and Science के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है और इसी के द्वारा जो है ऑस्कर से विभिन्न क्षेत्र में जो फिल्मी क्षेत्र में कार्य करने वाले लोग होते हैं या फिर फिल्म होता है उसे सम्मानित किया जाता है। और यह कार्यक्रम जो है 2022 का 27 मार्च 2022 को लॉस एंजलिस के डॉल्बी थिएटर में आयोजित किया गया और इस इवेंट ने 1 मार्च से 31 दिसंबर 2021 के बीच रिलीज हुई सर्वश्रेष्ठ फिल्मों और उनके कलाकारों को सम्मानित किया गया। अब कुछ चार पांच पॉइंट्स याद रखना है, जैसे बेस्ट पिक्चर कौन था? कोडा। बेस्ट एक्ट्रेस का नाम अगर पूछा जाए ऑस्कर 2022 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला तो जेसिका चैस्टेन। कौन सी मूवी के लिए? The eye of Tammy Faye. और the power of the dog के लिए जेन कैंपियन को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक यानी कि सर्वश्रेष्ठ बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया। और अगर बेस्ट एक्टर का अवार्ड आपसे पूछा जाता है तो ये दिया गया Will Smith King Richard film के लिए। तो बेस्ट एक्टर का नाम याद रखिएगा, बेस्ट पिक्चर का नाम याद रखिएगा, बेस्ट एक्ट्रेस का नाम याद रखिएगा और बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसको मिला ये याद रखिएगा। ये पांच पॉइंट जो है ऑस्कर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो यहीं से आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आपसे बन सकता है। ऑस्कर की शुरुआत कब हुई थी? 1929 में जो है वो ऑस्कर की शुरुआत हुई थी। भारत की भारत के लोगों को अब तक कितने बार ऑस्कर मिल चुका है, यानी कि भारतीय लोगों को, तो नंबर है आठ। इसमें आपका साइंटिफिक एंड टेक्नोलॉजीज कैटेगरी भी ऐड है, तो अगर इसको ऐड कर दें तो टोटल आठ जो है वो मिला हुआ है। अगर आपसे पूछें कि भारत का पहला व्यक्ति जिसे ऑस्कर मिला है तो उनका नाम याद रखिएगा भानु आथिया। ये किस फिल्म के लिए नहीं मिला था? गांधी फिल्म के लिए। और कौन से कैटेगरी में? तो बेस्ट कॉस्ट्यूम डिजाइनर के कैटेगरी में जो है इन्हें फर्स्ट ऑस्कर मिला था, जो कि भारतीय थी जिन्हें कि यह ऑस्कर मिला था। और अब तक कितने भारतीयों को मिल चुका है? आठ, आठ कैटेगरी में मिल चुका है। और एक बात और याद रखिएगा कि ऑस्कर के लिए अब तक 21 बार भारतीय फिल्म या फिर भारतीय फिल्म के किसी एक्टर को या फिर किसी सिंगर को जो है नॉमिनेट किया जा चुका है। तो इस तरह से भारतीय से भी रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको याद रखना होगा। अब भारत जो है यूनाइटेड नेशन वुमेन में पाँच लाख डॉलर का योगदान दिया है, ताकि जेंडर इक्वालिटी के लिए जो यूनाइटेड नेशन वुमेन वर्क करता है या फिर अलग-अलग वुमेन एम्पावरमेंट के लिए अलग-अलग सेक्टर में जो वर्क करता है, उसके लिए जो है भारत पाँच लाख अमेरिकी डॉलर का योगदान जो है इस फंड में भारत द्वारा दिया गया, ताकि इस क्षेत्र में यूनाइटेड नेशन वुमेन के साथ में मिलकर भारत जो है वो कार्य कर सके। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि ये यूनाइटेड नेशन वुमेन क्या है, क्योंकि आपसे प्रश्न यहां से पूछा जा सकता है और भारत ने कितना योगदान दिया है यहां से पूछा जा सकता है। तो पहला तो पांच लाख अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया, ये हो गया। अब यूनाइटेड नेशन वुमेन के बारे में यहां पर कुछ पॉइंट्स को समझते हैं। सबसे पहले जो इसका नाम था वो था United Nation Development Fund for Women, लेकिन बाद में कुछ और एजेंसियों के साथ में मिलकर इस एजेंसी को मर्ज कर दिया गया। कब? 2011 में। और 2011 में इसका नाम क्या कर दिया गया? United nation women. तब से ये यूनाइटेड नेशन वुमेन के नाम से जाना जाता है। और महिला सशक्तिकरण, जेंडर इक्वालिटी, यानी कि महिलाओं के हितों की रक्षा करने के लिए यह एजेंसी जो है कार्य कर रहा है। 2011 से पहले किसी और नाम से किया करता था। ठीक, अगला जो टॉपिक है वो है fast and secure transmission for electronic record. ये जो है ज्यूडिशरी से संबंधित एक इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर को डेवलप किया गया है और इस सॉफ्टवेयर का नाम रखा गया fast and secure transmission for electronic record. तो अगर आपसे पूछा जाता है कि फास्टर क्या है, तो फास्टर का फुल फॉर्म ये है। किस लिए किया गया आगे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले समझिए कि भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी कि सुप्रीम कोर्ट के chief justice N V Ramana द्वारा रमना द्वारा इसे लॉन्च किया गया और इसका उद्देश्य है अदालत के आदेशों को, यानी कि मान लीजिए कि एक कैदी है और अदालत ने कहा कि अब इसे बाइज्जत बरी किया जाता है, लेकिन हार्ड कॉपी पहुंचते पहुंचते पूरा प्रोसेस होते होते वो कैदी जो है दो तीन महीना महीना और जेलों में ही रह जाता है। तो इस प्रोसेस को बहुत सिंपल बनाने के लिए, ताकि आर्टिकल 21 में जीवन जीने का जो अधिकार है उसका पालन हो सके और उसे जल्द से जल्द जेल से रिहा किया जा सके, इसीलिए फास्टर नामक एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया, ताकि अगर कोर्ट ने आज फैसला सुनाया कि इसे बाइज्जत बरी कर दिया जाए या इसे ये वाला जमानत लेकर छोड़ दिया जाए, ये जितने भी प्रोसेस हैं कोर्ट के, तो उसका तुरंत निवारण हो सके, कम्युनिकेशन जो है वो बहुत फास्ट हो सके, इसीलिए इस फास्टर नामक सॉफ्टवेयर को डेवलप किया गया और इसे अडॉप्ट किया गया है। इसे बहुत ही सिक्योरिटी के साथ में जो है वो तैयार किया गया है ताकि कोर्ट के आदेशों का पालन जो है वो बहुत फास्ट तरीके से हो सके। तो फास्टर के बारे में आपको याद रखिएगा इतने पॉइंट्स को। और इसके अलावा उच्च न्यायालय स्तर पर लगभग इसके लिए तिहत्तर नोडल अधिकारी को नामित किया गया है ताकि इसके नेटवर्क के प्रोसेस को बेहतर तरीके से चलाया जा सके और इसके लिए एक पाथवे ईमेल आईडी भी जनरेट किया गया है हर एक कोर्ट के लिए, हर एक अधिकारी के लिए।
और इसे डायरेक्ट जेल से भी जोड़ा गया ताकि जेल को जो है तुरंत इंफॉर्मेशन मिले कि अब इसको रिहा करो। ठीक बात। चलिए अब इसके बाद लास्ट का जो हमारा टॉपिक है वो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के स्थापना दिवस से संबंधित। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के स्थापना दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो 1 अप्रैल को मनाया जाता है। यानी कि 1 अप्रैल को भारतीय रिजर्व का बैंक का स्थापना दिवस मनाया जाता है। और भारतीय रिजर्व बैंक का स्थापना कब हुआ था? तो 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया भारत में कार्य किया करता था और imperial bank of India act 1920 के तहत जो है इंपीरियल बैंक का गठन किया गया था और इसी के माध्यम से इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है की स्थापना जो है 1921 में किया गया था, जिसमें 3 प्रेसिडेंसी बैंकों को जो है वो मर्ज करके इंपीरियल बैंक नामक एक मजबूत बैंक बनाया गया था। लेकिन उसके बाद आरबीआई एक्ट 1934 के तहत 1 अप्रैल 1935 को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना किया गया। शुरुआत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहां था? कोलकाता में था, ठीक। लेकिन 1937 में इसका हेडक्वार्टर जो है कहां शिफ्ट कर दिया गया? मुंबई में। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो Shaktikanta Das. Reserve bank of India से इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप याद रखिएगा, यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much. और किसी तरह से अगर कोई सजेशन देना हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दे सकते हैं, ठीक। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, thank you very much.